नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। हिंदी चैप्टर वन हम लोग पढ़ रहे थे और इसमें मैंने अभी तक आपको पार्ट वन में पढ़ाया था कि भाषा क्या है और उसके प्रकार क्या हैं। उसके बाद मैंने आपको बोली और उपभाषा भी थोड़ा बहुत बताया था। उसके आगे आज हम लोग को पढ़ना है। कल का ये चैप्टर था भाषा, बोली, लिपि तथा व्याकरण। तो इसमें भाषा, बोली ये दोनों मैंने कंप्लीट करा दिया था। लिपि और व्याकरण हम लोग चलिए पढ़ते हैं। लिपि क्या है? लिपि को इंग्लिश में बोलते हैं स्क्रिप्ट। लिपि की परिभाषा अगर हम देखें तो मौखिक ध्वनियों को लिखकर प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्हों को लिपि कहा जाता है। मौखिक ध्वनियों को, यानी कि जो कुछ हम बोलते हैं, जो कुछ हम बोलते हैं उसको लिखने के लिए हम किसी न किसी प्रकार के कुछ चिन्हों का प्रयोग करते हैं। तो उन्हीं चिन्हों को हम लोग क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। जैसे ए बी सी डी, छोटा बड़ा, मतलब अगर आप हिंदी में लिखेंगे तो छोटा से ज्ञा तक ये जितने भी अक्षर होते हैं, ऐसे इंग्लिश में ए ए टू जेड अक्षर होते हैं और कई भाषाएँ हैं तो उसमें अलग अलग प्रकार के अक्षर लेटर्स होते हैं। तो ये जो चिन्ह है, ये जो डिजाइन्स है, आप इनको बोल सकते हैं, यही लिपि कहलाती है। वही यहाँ पर लिखा है, मौखिक ध्वनियों को लिखकर प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्हों को लिपि कहा जाता है। लिपि का अर्थ होता है लीपना, लिखना अथवा चित्रित करना। अब यहाँ पर देखिए, हिंदी, मराठी, संस्कृत और नेपाली भाषाएँ जिस लिपि में लिखी जाती हैं उसे देवनागरी लिपि कहते हैं। यहाँ से खासकर क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, लेकिन बेसिक जानकारी रहनी चाहिए। हिंदी, मराठी, संस्कृत और नेपाली की भाषाएँ देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं। अंग्रेजी भाषा की लिपि रोमन है और यूरोप की जितनी भी भाषाएँ हैं, सौ प्रतिशत नहीं कह सकते, लेकिन अधिकांश भाषाएँ रोमन लिपि में ही लिखी जाती हैं। चाहे इटालियन की बात करें, स्पेनिश की बात करें, फ्रेंच की बात करें, तो कहीं ना कहीं वो इंग्लिश में ही लिखी जाती हैं, यानी इंग्लिश की तरह लिखी जाती हैं, तो रोमन लिपि में लिखी जाती हैं। अरबी तथा उर्दू फारसी की लिपि में लिखी जाती हैं। और आपको पता होगा कि ये जो फ़ारसी लिपि है, देखिए फ़ारसी भाषा नहीं है, ध्यान में रखिए, फ़ारसी क्या है, एक लिपि, और अरबी और उर्दू जो भाषाएँ हैं वो फ़ारसी की लिपि में लिखी जाती हैं। फ़ारसी की एक विशेषता है कि ये दाएँ से बाएँ लिखी जाती है, ऐसे ऐसे लिखी जाती है, जबकि हम लोग कैसे लिखते हैं, हम लोग ऐसे लिखते हैं।
तो ये तो लिपि क्या थी, थोड़ा बहुत मैंने बताया, ज़्यादा इसके बारे में जानने की ज़रूरत है नहीं। अब यहाँ पर कुछ हम भाषाओं के बारे में जान लेते हैं, प्रांतीय भाषाएँ, राजभाषाएँ, राष्ट्रभाषा, ये सब क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं भारतीय भाषाएँ, इंडियन लैंग्वेज। भारत के संविधान में आठवीं अनुसूची में 22 आधिकारिक भाषाएँ हैं इस समय प्रेजेंट में। जैसे देखिए, ये याद रखना, आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ? 22। जैसे असमिया, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली और ये सिंधी है, तमिल, तेलुगु, उर्दू, ये आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भाषाएँ हैं। तो ऐसे ही आपको एक दो बार पढ़ लेना है, बाकी यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाएँगे। फिर है राजभाषा क्या है। राजभाषा, देखिए राज्य नहीं है, राज, इसको बोलते हैं ऑफिशियल लैंग्वेज। किसी देश की सरकार अपना दैनिक कामकाज और सामान्य प्रशासन चलाने के लिए जिस भाषा का प्रयोग करती है उसे उस देश की राजभाषा कहा जाता है। समझ रहे हैं? किसी देश की सरकार अपना दैनिक कामकाज करने के लिए, पत्र जारी करने के लिए या कोई आदेश, अधिनियम कुछ भी जारी करना है, कोई नियम जारी करना है, बनाना है, कानून बनाना है, तो जिस भाषा में वो कामकाज होता है या सामान्य प्रशासन चलाया जाता है उसे ही हम उस राज्य की या उस देश की राजभाषा कहते हैं। जैसे हिंदुस्तान है, तो हिंदुस्तान में जितने भी डॉक्यूमेंट हैं वो अक्सर हिंदी में लिखे जाते हैं, हालांकि इंग्लिश में भी लिखे जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ की जो राजभाषा है वो आप हिंदी कह सकते हैं। यहाँ पर देखिए, हिंदी भारत की राजभाषा है। और कैसी हिंदी? खड़ी बोली, क्योंकि हिंदी भी कई प्रकार की होती है, खड़ी बोली, ब्रजभाषा और अवधी, ये सब लगभग हिंदी के ही प्रकार हैं। तो जो खड़ी बोली है वो वाली हिंदी हमारे देश की राजभाषा है। हमारे देश के जितने भी काज काम काज होते हैं या सामान्य प्रशासन चलाया जाता है वो सब हिंदी भाषा में ही चलाया जाता है। ऐसे हम इंग्लैंड की बात करें, अमेरिका की बात करें, तो वहाँ का दैनिक कामकाज इंग्लिश में होता है, तो वहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है उसको हम कहेंगे इंग्लिश है। ऐसे अब अपने हर एक राज्य की भी अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज होती है। जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में बेसिकली हिंदी में सारी चीज़ें होती हैं। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, यहाँ सब हिंदी बोली जाती है, तो इसलिए यहाँ की राजभाषा हिंदी है। लेकिन अगर हम तमिलनाडु में चले जाएं या फिर कर्नाटक में चले जाएं, आंध्र प्रदेश में चले जाएं, तो वहाँ पर हिंदी बहुत कम बोली जाती है। वहाँ पर तेलुगु, तमिल और मलयालम, ये सारी भाषाएं बोली जाती हैं, तो वहाँ की भाषाएं कुछ इस प्रकार रहेंगी।
तो ये राजभाषा वही है। चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा स्वीकार किया गया। विश्व में सबसे अधिक बोली जाने बोली जाने वाली भाषा हिंदी मतलब तीसरे नंबर पर है। सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषाओं में हिंदी जो है वो तीसरे नंबर पर है। सबसे ज़्यादा तो इंग्लिश ही बोली जाती होगी आई होप, और उसके बाद चीनी बोली जाती होगी, कंफर्म नहीं है बट इंग्लिश फर्स्ट पे रहेगी और हिंदी जो है ये तीसरे नंबर पर है। दूसरे नंबर पर अब मेरे ख्याल से चीनी ही है, चीनी लैंग्वेज, चाइनी लैंग्वेज। मातृभाषा और राष्ट्रभाषा क्या है? अभी देखिए हमने क्या पढ़ा, राजभाषा। अब यहाँ पर दो चीज़ें आ गई हैं, मातृभाषा और राष्ट्रभाषा। मातृभाषा को बोलते हैं मदर टंग और राष्ट्रभाषा को बोलते हैं नेशनल लैंग्वेज। सबसे पहले समझते हैं मातृभाषा क्या है। मातृभाषा वह होती है जिसे हम अपने घर में बोलते हैं, जबकि पूरे राष्ट्र में बोली जाने वाली भाषा को राष्ट्रभाषा कहते हैं। तो दोनों में अंतर आपको समझ में आ गया होगा। मतलब मातृभाषा क्या है, जो कुछ हम अपने घर में बोलते हैं, जिस लैंग्वेज का प्रयोग करते हैं, वो हमारी क्या है, मातृभाषा। जैसे हम उत्तर प्रदेश के लोग हैं, मध्य प्रदेश के, छत्तीसगढ़ के, तो हम लोग जनरली अपने घर में कैसी भाषा बोलते हैं, हिंदी बोलते हैं, तो हमारी मातृभाषा हिंदी हुई। लेकिन नागालैंड में आप चले जाइए तो वहाँ के लोग इंग्लिश बोलते हैं, तो वहाँ की मातृभाषा इंग्लिश हुई। ऐसे आप तमिलनाडु में चला चले जाइए तो वहाँ पर तमिल बोलते हैं, तो उनकी मातृभाषा तमिल हुई। तो ऐसे ही आप समझ लीजिए बंगाल में चले जाइए, बंगाली बोलते हैं, तो उनकी भाषा जो मातृभाषा हुई बंगाली हुई। लेकिन राष्ट्रभाषा क्या होती है, नेशनल लैंग्वेज, जो पूरे देश में लगभग बोली जाए, मतलब देश के हर एक कोने में वो भाषा बोली जाए। तो ऐसी कोई भाषा हमारे देश में नहीं है जो देश के हर एक कोने में बोली जाए। हालांकि हिंदी है जो कि लगभग पचास प्रतिशत बोली जाती है देश में, लेकिन फिर भी हिंदी पूरे देश में नहीं बोली जाती, इसलिए हिंदी को राष्ट्रभाषा नहीं कहा गया है। क्योंकि जब हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया जाना था तो उस समय दक्षिण भारत के लोगों ने विरोध किया, क्योंकि दक्षिण भारत के लोग हिंदी नहीं बोल पाते हैं। तो हालांकि घोषित होने की बात किया जा रहा है इसका कि इसको राष्ट्रभाषा घोषित किया जाए, क्योंकि अधिकांश भागों में हिंदी बोली जाती है। बोलते तो कम हैं लेकिन समझ सब लेते हैं हिंदी, इतनी आसान लैंग्वेज है। अब वही चीज़ यहाँ पर लिखी, बंगाल के अधिकांश लोग बंगला बोलते हैं इसलिए उनकी मातृभाषा बंगला हुई। पंजाब के अधिकांश लोग पंजाबी बोलते हैं इसलिए उनकी मातृभाषा पंजाबी हुई। इसी तरह उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में अधिकांश हिंदी बोली जाती है इसलिए इनकी मातृभाषा हिंदी हुई।
पंजाबी, बंगला, मराठी, तेलुगु, कन्नड़ ये प्रांतीय भाषाएँ भी हैं। अब एक आता है अंतर्राष्ट्रीय भाषा, इंटरनेशनल लैंग्वेज। तो इंटरनेशनल लैंग्वेज यानी अंतर्राष्ट्रीय भाषा वो भाषा होती है जो मतलब अपने देश में तो बोली ही जाती है, साथ ही साथ विदेशों में भी बोली जाती है, उसी को हम लोग इंटरनेशनल लैंग्वेज कहते हैं। जैसे कुछ भाषाएँ अपने देश की सीमाओं को तोड़कर विदेशों में फैल जाती हैं और विदेशों के लोग उन्हें अपना लेते हैं, ऐसी भाषाओं को अंतर्राष्ट्रीय भाषा कहते हैं। जैसे अंग्रेजी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है, अंग्रेजी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। अब यहाँ पर है लास्ट टॉपिक व्याकरण। इसके बाद आपका ये जो पहला चैप्टर है कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा था नहीं। तो व्याकरण क्या है इसको जान लीजिए। देखिए, किसी भाषा को ठीक-ठीक बोलने और लिखने का ज्ञान कराने वाले विशिष्ट ज्ञान को व्याकरण कहते हैं। बस किसी भाषा को कैसे ठीक-ठीक लिखें और बोले, इसका ज्ञान कराने वाला जो विशिष्ट ज्ञान होता है उसे हम व्याकरण कहते हैं। अब व्याकरण के चार अंग या विभाग होते हैं। वर्ण विचार जिसको फोनोलॉजी कहते हैं, शब्द विचार मॉर्फोलॉजी, पद विचार फ्रेजोलॉजी, वाक्य विचार सिंटैक्स। अब इसको समझ लीजिए थोड़ा सा क्या है ये। देखिए, वर्ण विचार मतलब जिस वर्ण विचार यानी फोनोलॉजी में हम लोग क्या करते हैं, अक्षरों के बारे में पढ़ते हैं कि अक्षरों की उत्पत्ति कैसे हुई, कौन सा लेटर्स जैसे छोटा आ, का, खा, गा, घा, ये सब कहाँ से आए हैं, इनकी उत्पत्ति कैसे हुई। तो ये सब हम लोग वर्ण विचार में पढ़ते हैं फोनोलॉजी में। दूसरा जो है शब्द विचार यानी मॉर्फोलॉजी, तो इसमें हम लोग शब्दों के बारे में पढ़ते हैं कि शब्दों की मतलब बनावट कैसी होती है, संरचना कैसे होती है, अक्षर मिलकर शब्द कैसे बनाते हैं। ओके, मॉर्फोलॉजी। ऐसे ही पद विचार, पद मतलब होता है फ्रेज, यानी कि शब्द मिलकर फ्रेज कैसे बनाते हैं, फ्रेज का निर्माण कैसे होता है, इसमें करते हैं इसका अध्ययन। फिर है वाक्य विचार, सिंटैक्स। तो आप लोग जानते हैं इसमें सिंटैक्स एक बड़ा टॉपिक होता है इंग्लिश में और हिंदी में भी इसको पढ़ाया जाता है अच्छे से। वाक्य विचार, इसमें कर्ता, क्रिया, कर्म ये सब देखा जाता है, कौन पहले स्थान पर आना चाहिए, कौन दूसरे स्थान पर। जैसे हिंदी में क्या होता है, मैं घर जाता हूँ, मैं यानी कि कर्ता, कर्ता पहले आया, घर कर्म, जाता हूँ क्रिया, यानी क्रिया लास्ट में आया, कर्ता कर्म क्रिया। लेकिन अगर इसको हम इंग्लिश में बोलें आई गो टू होम, तो आई तो पहले स्थान पर आ गया, लेकिन गो जो है ये दूसरे स्थान पर आ गया। इंग्लिश में वर्ब दूसरे स्थान पे आती है, लेकिन हिंदी में सबसे लास्ट में चली आती है क्रिया जो है। तो यही अंतर होता है। तो ये सब जो चीज़ें हैं हम इसका अध्ययन वाक्य विचार यानी सिंटैक्स में करते हैं कि वाक्य की बनावट कैसी होती है, संरचना कैसी होती है, कौन सा क्रम रहेगा शब्दों का, बाकी इसमें कुछ नहीं है, ये आपका कंप्लीट हो गया चैप्टर। इसके बाद जो चैप्टर है वो इम्पोर्टेंट है, वहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे हमेशा। ये तो बहुत ही ऐसे नॉर्मल मैंने पढ़ा दिया ताकि शुरुआत में आपको बोरिंग ना महसूस हो, थोड़ा सा जान जाइए कि हिंदी भाषा क्या है, लिपि क्या है, लैंग्वेज क्या है, सारी चीज़ें। तो अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।